आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, the given question is what will be the average of even numbers between 21 and 163, and the options are first is 87.5, second is 94, third is 96.5 and last option is 92. तो सॉल्व करते हैं तो 21 से 163 के बीच में इवन नंबर कौन कौन से हो जाएंगे? 22, उसके बाद 24, उसके बाद 26 और सो ऑन सो ऑन कहाँ तक जाएंगे? 160 कोमा 162। तो ये अगर हम देखें तो हमारे पास क्या बन गए, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन बन गई एपी, जिसका कॉमन डिफरेंस कितना है 2। तो यहाँ पे हम सबसे पहले क्या निकालेंगे, नंबर ऑफ टर्म्स इस सीरीज के अंदर। तो नंबर ऑफ टर्म्स का फॉर्मूला क्या होता है, T N is equals to A plus N minus one D, ठीक है। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, टी एन कितना है, मीन्स 162 लास्ट टर्म हमारी, पहली टर्म कितनी है 22 प्लस एन माइनस वन और डी कितना है 2। इसे सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, 140 is equals to N minus one into two. तो यहाँ से एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एन की वैल्यू हो जाएगी 71। मतलब टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है 71। अब हमसे क्या निकालना है, हमें एवरेज निकालना है। तो एवरेज हो किसी भी एपी का एवरेज कितना होता है, स्टार्टिंग मतलब first term divide plus last term and divided by 2। तो एवरेज कितना हो जाएगा, फर्स्ट टर्म कितनी है 22 प्लस लास्ट टर्म कितनी है 162 डिवाइडेड बाई 2। तो ये हो जाएगा हमारे पास, आ, फोर छः दो आठ, one eighty four divided by two, that is 92। तो 92 क्या हो गया हमारा average. Option D is correct.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।